की, जहां पर इस समय आप ट्रेड कर सकते हैं। हमारे साथ Kiran Jadhav जुड़े हैं। किरण, आपकी पहली पिक जो है वो अदानी एंटरप्राइज है। ये दो परसेंट ऊपर है, मंथली परफॉर्मेंस देखें तो अंडर परफॉर्मर है ये कंपेयर टू द इंडेक्स, लेकिन अब जो अपमूव शुरू हुआ है करीब तेरह तारीख के आसपास से, ये अभी तक तो सस्टेन कर रहा है और आपको लगता है जाएगा आगे?
मीर जी बिल्कुल, क्योंकि एक जो करेक्शन आ गया था करीबन 580 से लेके, इसने एक शॉर्ट टर्म चार्ट्स पे एक डबल बॉटम पैटर्न फॉर्म किया है जो कि करीबन two five four fifty one fifty two levels के करीब है। उसके बाद एक अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ये स्टॉक ऊपर जा रहा है, तो मेरे ख्याल से इमीडिएट टारगेट आपको करीबन 510 का मिलेगा। पर अगर आप मीडियम टर्म इन्वेस्टर हो तो आप बने रहिए, आपको 540 560 के भी देखने को मिल जाएंगे।
जी, तो 540 से 560 के लेवल देखने को मिल सकते हैं, उसके लिए नजर रखिएगा। यहाँ पर Bharat Forge आपकी दूसरी पिक है, फैंटास्टिक आउट परफॉर्मर रहा है ये काउंटर और 26 परसेंट के आसपास चला है पिछले एक महीने में, लेकिन ये अभी भी मैं देख रहा हूं कि कई ऐसे ब्रोकिंग हाउसेज हैं जिसके बाय कॉल्स में ये काउंटर शामिल है। टारगेट क्या है आपका यहाँ पर?
Bharat Forge एक बहुत अच्छे कंसोलिडेशन पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है, कल दिया है, उसके बाद अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ऊपर जा रहा है। मेरे ख्याल से शॉर्ट टर्म टारगेट अगर बात करें तो 630 का नजर आ रहा है, तो 630 के लिए आप अभी भी खरीदी कर सकते हैं और आपका स्टॉप लॉस करीबन 577 का रखना चाहिए।
577 का स्टॉप लॉस रखिए और यहाँ पर आप 590 के आसपास फिलहाल इसे देख रहे हैं। Abbott India लिमिटेड आपकी अगली पिक है, ये आधे परसेंट नीचे है, 1800 का लेवल है इस समय। टिपिकली एक अंडर परफॉर्मिंग चार्ट है ये, लेकिन आ, क्या ये कॉन्फिडेंस है आपको कि ये ऊपर जाएगा? 1890 का जो इसका हाई था ये 22 मई के आसपास बना था, उसके बाद ये रिट्रेस हुआ था, इसे रिक्लेम कर सकता है ये?
हाँ बिल्कुल कर सकता है। जो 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 पैटर्न बन रहा है वो एक अच्छा कंसोलिडेशन के बाद बन रहा है और इमीडिएट टारगेट करीबन 1890 का होगा और उसके बाद एक ओ, ब्लू, ओपन ब्लू स्काई है जहां पे मार्केट आउट परफॉर्मेंस इस स्टॉक को देखने को मिल मिल जाएगा। ये चार्ट पैटर्न अच्छे कंटिन्यूएशन पैटर्न करते नजर आ रहा है, तो एक बेहतरीन चार्ट उभर के नजर आएगा।
जी हाँ, तो Abbott India पर आप नज़र रख सकते हैं और एक अच्छा चार्ट यहाँ पर हो सकता है आगे चल के बने, तो इस पर नज़र रखिएगा आप। जो अगली पिक है किरण आपकी वो है AIA Engineering लिमिटेड। ये काउंटर आधे परसेंट चला है, 806 का लेवल है। इसमें लगातार हम देख रहे हैं 19 मई के आसपास से, इनफैक्ट उससे पहले से आउट परफॉर्मेंस शुरू हुआ है और वो अब भी जारी है। इस समय करीब 38 परसेंट का रिटर्न एक आध महीने में, नए हाई भी बने हैं, क्या करेंगे?
27 मई से हम इस स्टॉक को कंसोलिडेट करते नजर आ रहे हैं और कल ये स्टॉक ऊपर चला था और आज भी एक साइडवेज मूव है, पर मेरे ख्याल से ये जो मोमेंटम है वो पकड़ में आ जाएगा। ये जो कंसोलिडेशन था उसमें वॉल्यूम बहुत कम थे जो कि एक्यूमुलेशन दर्शा रहा है, तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक अब मार्केट आउट परफॉर्मर के तौर पे नजर आएगा। इसके स्टॉप लॉस 780 का रहना चाहिए और टारगेट आपको 900 940 का रख, रख के चलना चाहिए, जो कि आप अगले दो हफ्ते में आ जाना चाहिए।
जी, आ, तो AIA Eng पर नजर रखिए। साथ ही Alstrom India पर बात कर लेते हैं। Alstrom India इस समय ट्रेड कर रहा है करीब चार <clears throat> चार परसेंट ऊपर और 539 का लेवल यहाँ पर इस समय देखने को मिल रहा है। ये भी ठीक चला है 13 जून से, इनफैक्ट एक कंसिस्टेंट अप मूव है अभी तक यहाँ पर, लेकिन मंथली परफॉर्मेंस अगर देखें तो ऐसा लगता नहीं है कि ये इन लेवल से और आगे निकलने की कोशिश करेगा। नया हाई इस पर बना है 538 का और उसी के आसपास फिलहाल ये ट्रेड कर रहा है। आ, क्या करेंगे आप?
मीर जी, 525 का एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था जो कि इसने आज क्रॉस कर दिया है और इस क्रॉस करते ही अच्छे वॉल्यूम्स दर्शा रहा है। तो मेरे ख्याल से ये एक वापस एक बार एक आउट परफॉर्मर के तौर से खरा उतरेगा। इमीडिएट रेजिस्टेंस उसको अभी करीबन 590 के करीब है, तो 590 के टारगेट्स के हिसाब से आपको बाय करना चाहिए और आपका स्टॉप लॉस बहुत करीब होगा जो कि 519 होगा।
हम्म, तो स्टॉप लॉस थोड़ा टाइट है, 519 के आसपास स्टॉप लॉस रखिए, लेकिन ट्रेड कीजिए। अब बात कर लेते हैं टायर स्टॉक की, CEAT की बात करते हैं। CEAT फिलहाल ट्रेड कर रहा है साढ़े पाँच परसेंट ऊपर। आज ये हैवी मूव दे रहा है और अच्छा मूव देखने को मिला है। 537 का नया हाई भी बना है यहाँ पर। टायर स्पेस में आज वैसे भी मूव अच्छा है, क्या करेंगे CEAT पर?
CEAT में बाय करने की सलाह होगी, पर मेरे ख्याल से मैं मैंने जब रेकमेंड किया था तब वो 512 513 का ट्रेड कर रहा था, अभी करीबन 540 के करीब ट्रेड कर रहा है। फिर भी ये मार्केट आउट परफॉर्मर के तौर से खरा उतरेगा। मेरे ख्याल से इसका टारगेट करीबन 600 610 का होना चाहिए अगले एक हफ्ते में, तो इसको भी बाय बाय की करने की सलाह होगी और 510 का अभी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इस्तेमाल करना चाहिए।
जी, तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ इसे रखिएगा आप। जो अगली पिक है वो है Cummins इंडिया। ये भी नेगेटिव है, करीब आधे परसेंट नीचे इस समय है, 657 का लेवल है। 680 के आसपास इसने एक हाई बनाया था आई थिंक 9 जून को, उसके बाद ये तो थोड़ा सॉफ्ट हो गया था। आ, ये सही लेवल है एंट्री के लिए आपको लग रहा है?
मीर जी, ये करीबन आप 26 मई से देखें तो एक साइडवेज जोन में ट्रेड करता नजर आ रहा है। वॉल्यूम्स ठीक ठाक है जो कि एक्यूमुलेशन दर्शा रहे हैं। मोमेंटम बहुत स्ट्रांग है, जो नीचे से मोमेंटम आया है वो इसको ऊपर लेके खींच के लेके जाएगा। और अगला बैरियर जो है करीबन 675 का है। अभी आप थोड़ा सा खरीदी कर सकते हैं और 675 के बाद एग्रेसिव बाइंग कर सकते हैं और इसके लिए स्टॉप लॉस लगाना चाहिए 660 का और टारगेट करीबन इधर से 770 780 का होगा। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो में ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन बैठ रहा है, पर 675 के पे ध्यान रखना चाहिए।
जी, दीपक फर्टिलाइजर की बात करते हैं। कल हमने फर्टिलाइजर स्टॉक्स में अच्छा मूव देखा था। दीपक इस समय बिल्कुल फ्लैट है, 153, 54 का लेवल है यहाँ पर। आ, लेकिन यहाँ पर और एक जो कॉर्पोरेट एक्टिविटी है मैंगलोर केमिकल एंड फर्टिलाइजर से जुड़ी हुई, उसका अपना अलग ट्रिगर है। क्या करेंगे दीपक फर्टिलाइजर पर आप?
मेरे ख्याल से ये बजट तक ये मार्केट आउट परफॉर्मर के तौर से खरा उतरेगा। इसका टारगेट करीबन 167 168 का नजर आ रहा है, तो मोमेंटम आज नहीं तो कल इसमें वापस आ जाएगा और इसके लिए स्टॉप लॉस 150 का लगाना चाहिए। ये 167 168 की टारगेट्स एक्सपेक्टेड है।
जी, ESAB India को देख लेते हैं। आज अच्छा मूव है, इनफैक्ट अब तक इसने ठीक ठाक मूव दिया है। दो जून के आसपास साढ़े सात सौ का हाई बनाया था, उसके बाद थोड़ा ड्रॉप हुआ था वहां से, फिलहाल सात सौ चार के आसपास है, एक चौथाई परसेंट ऊपर है ये आज के ट्रेड में सात सौ चार का लेवल और थर्टी टू परसेंट का मूव, मंथली मूव इसने दिया है। जल्दी से ESAB India पर आपकी राय किरण।
Uh, मेरा इमीडिएट टारगेट 736 का होगा, जो कि uh, कल या परसों आ जाना चाहिए, uh, जो कि मोमेंटम जो दिखाई दे रहा है इसके हिसाब से, और इसके लिए स्टॉप लॉस करीबन 690 का रखना चाहिए।
हम्म, चलिए अब बात करते हैं जीएनएफसी की। जीएनएफसी पर भी आपकी सलाह है खरीदारी की। जीएनएफसी देख लेते हैं इस समय आ, क्या रुझान दिखा रहा है। जीएनएफसी के काउंटर पर करीब ढाई परसेंट का मूव है इस समय और 106 के आसपास का लेवल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन इसका चार्ट देखकर आप कॉन्फिडेंट हैं किरण कि ये पोजीशन लेनी चाहिए यहाँ पे, या फिर प्योरली एक ट्रेडिंग मूव हो, होगा जो कि एक दो दिन में ही आपको स्क्वायर ऑफ करना पड़े?
एक दो दिन के लिए स्ट्रांग है ही, पर अगर मीडियम टर्म भी देखते हैं तो करीबन मार्च से देखा जाए तो एक अच्छे अप ट्रेंड में ही है स्टॉक, तो मीडियम टर्म में भी परफॉर्मेंस इसमें अभी भी ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न दिखाई नहीं दे रहे, तो मेरे ख्याल से ये ये भी स्टॉक अच्छा दिखाई देगा। इसका टारगेट करीबन 112 113 जो कि अगले दो तीन दिनों में आना चाहिए, और अगर मीडियम टर्म की बात करें तो 130 का टारगेट दिखाई देना चाहिए। अब भी आपका स्टॉप लॉस करीबन 101 के लेवल के करीब होना चाहिए।